Hello and welcome to Yashita's kitchen. आज की हमारी स्पेशल रेसिपी है राजस्थानी ढोकला, वो भी GLUTENFREE. आज ये हम बनाएंगे ज्वार के ढोकला, जो बनाने की सामग्री स्क्रीन पे दी गई है, आप नोट डाउन कर सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी रेसिपी है, हेल्थी है, GLUTENFREE है, ब्रेकफास्ट में तो बहुत ही टेस्टी लगेगी, इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसे बनाने के लिए एक कप ज्वार का आटा लें, जिसमें एक टेबलस्पून आपको बेसन लेना है। अभी इसमें मिर्च और लहसुन का कूटा लेंगे और धनिया पत्ता, मेथी पत्ता भी डालेंगे, जिसको चॉप करके रखा था। अभी इसमें हल्दी, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, जीरा, नमक डालेंगे, अपने स्वाद अनुसार डालें। ये एक एक इंसान 1 serving के लिए मैं बना रही हूँ, जिसमें एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा डालूंगी, एक चौथाई चम्मच शक्कर भी डालेंगे हम इसमें। अभी एक टीस्पून आपको तेल डालना है। फिर इसमें थोड़ी सी नींबू की बूंदे, लेमन जूस डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स करें। पानी थोड़ा थोड़ा करके डालें और इसको सॉफ्ट डो आपको रेडी करना है। ये GLUTENFREE रेसिपी है, बहुत ही हेल्थी है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। देखिए इसका सॉफ्ट डो रेडी करना है आपको। जब डो रेडी हो जाए, इसके इसको पाँच मिनट के लिए रेस्ट के लिए भी छोड़ सकते हैं। फिर इसके आप डोनट्स बना सकते हैं, डोनट शेप में बना सकते हैं, या फिर लंबा लंबा आपको घटा शेप में भी बना सकते हैं। आप जैसा पसंद करते हैं वो वैसा शेप दें। फिर इडली कुकर में आपको इसको स्टीम करना है। पहले से थोड़ा ग्रीस करके रखें ताकि ये चिपके ना। फिर इसको आपको पंद्रह मिनट के लिए स्टीम करना है। ये देखिए पंद्रह मिनट हो चुके हैं। अभी मैं इसको निकाल दूंगी और इसके आपको पीसेस कर, करने हैं, ज़्यादा छोटे ना करें, मीडियम साइज़ पीसेस कट करने हैं। अभी एक कढ़ाई में एक टेबलस्पून तेल लूँगी। इसमें आप इसको डायरेक्टली कढ़ी के साथ भी खा सकते हैं या फिर इसमें टेम्परिंग लास्ट में इसको आप छौंका भी लगा सकते हैं, जिसमें मैं जीरा डालूँगी, कड़ी पत्ता डालूँगी और इसमें शिंगा यानी कि पीनट्स भी इसमें डालूँगी। इसको थोड़ा आपको सेकना है, इसको सेकना है आपको। आप चाहे तो तिल भी डाल सकते हैं, मैंने नहीं डाला है। तिल भी इस्तेमाल करते हैं इसमें। थोड़ा हल थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ी सी लाल मिर्च और अगर नमक की ज़रूरत हो, आपको थोड़ा नमक ज़्यादा पसंद है खाना तो थोड़ा डाल सकते हैं इसमें। फिर इसमें हमने जो ढोकला कट करके रखा था वह भी डालूंगी और इसको अच्छे से आपको मिक्स करना है। इसको अच्छे से मिक्स करें और धनिया पत्ता भी डालें, इसको मिक्स करें। ये बहुत ही टेस्टी रेसिपी है। जो लोग गेहूं का ढोकला पसंद नहीं करते वो ये भी ट्राई कर सकते हैं। इसको आप कढ़ी या फिर लाल मिर्च की चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। मॉर्निंग ब्रेकफास्ट में एंजॉय ज़रूर कीजिएगा। आप अगर गेहूं का ढोकला खाना पसंद करते हैं तो उसकी रेसिपी भी मैंने अपलोड करके रखी है, डिस्क्रिप्शन में ज़रूर डालूंगी, आप जाके चेक कर सकते हैं। मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में बताइएगा और हमारे चैनल के साथ बने रहिए। लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए Yashita's kitchen. Thanks for watching. धन्यवाद।